कक्षा 11 के चात्रों का मेरी कक्षा में श्वागत बच्चो आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं नए लेसन कारिय, उर्जा, और सामर्त, वर्क, एनर्जी, एंड पावर, बच्चो इस लेसन में सबसे पहले हम सुरू करते हैं कारिय, इसको बोते हैं वर्क, और सामने तो हो, जो कारी है, कारी को हम किस तरह के से जानते हैं, कि जो सालिरी और मानसिक, जो परिश्रम करते हैं, वो क्या कह जाता है, सामाने भासा में कारी कह जाता है, जैसे उस तक को पढ़ना, खेलना, कूदना, धक्का मारना, दिवार पर धक्का मारना, ठीक है, बोज को सर पर उठान इस तरीके से सामाने तो हम जो भी कारी कर रहे हैं उसको हम क्या कहते हैं और कारी करने के लिए हमें किसी क्या आउस्थिता होती है और उजा हमें कहां से प्राप्त होती है भोजन की दोरा हमें प्राप्त होती है कोई भी कारी करने से पूर्व हम जो है जब भोजन करते हैं को ह कि स्वेर पृटकर यदिया थृटिजन करेंगे तो बोर गॉन करने के पश् sprषाद आम किसी भी कंरहे कॉ और वाल्था कि हो सब्सक्राइक हो घ्या अव्हार्यक में इधिन का रहे यंद्र काले कघ्र में तो उसके लिए कि आम आउस्क्ता हुगी तो बच्चों यह हुआ आपका सामानिभासा में कारे का मत्रव है। अब हम यदि बैग्यानिक दिश्टी से बात कर रहे हैं, तो जो हम बात कर रहे थे, कि यह जो है कारी है, हम कह रहे हैं कि सामानिभासा में हम जो कारे कर रहे हैं। सामय तो हमने जो भी कारे की है, हमने हम उसको कारे का रूप दिया लेकًट जिजन की दिस्ते से इसकी जो डेफ्रेशन है वो भिन्य है ठीक है जब हम किछिन की दिश्ते से कारे उसकी कहलाएगा जब हम किसी वस्तु बर डिवारा क्या करिंगे वी स्थापित करींगी वो हम कारे कहलाता है लेकिन यदि हमने कहा कि हम क्या कर रहे हैं कि किसी वस्तु पर क्या लगा रहे हैं दिवार पर हम क्या कर रहे हैं धक्का लगा रहे हैं तो धक्का लगाने पर चाहिए हम कितना ठक जाएं, लेकिन दिवार में कोई भी इस्तापन नहीं हुआ, तो यहां पर कारी क्या हो जाएगा, सुन्य हो जाएगा, ठीक है, यह हम यहां पर कहीं पर जो है, किसी बोज को सर पर रख करके खड़े हैं, चाहिए हो बोज कितना भा देटिशन है कि किसी वस्तुपर बल लगा कर उसको बल की तीसा में मिश्थापिट करना किया कैलाता है 200 कि का सौ प्रियासनी आठा ह bank कि इसक लोगे, कि सौ disse अपने केुमें आए कि सौ आजिवारि का हम दॉब्र होना भी ठाक जाएं तो भचो इस कारे को पढ़ने से, जो हम कारे की इसके कमआपने के लिए किको बापन की दोरा क्या के लिए कि कारे को मापने के लिए हमारे पास जो इसले प्राइड में अब्लिदोग काले करने के लिए था होती कारे को कारे क्लेनका मृता हूं पर दिवार के सारे बराबर दूरी पर हमने कोई अंकित किया हुए है बराबर दूरी पर अंकित किया हुए है और यहां पर कोई गिरनी हमारे पास है इस गिरनी के सारे बराबर दूरी पर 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 और दूसर ब्यक्ति भी इसको A से C तक दाता है, तो हम कहेंगे, पहले ब्यक्ति के द्वारा जो किया गया कारी है, वो जो है बरावद है, यदि ब्यक्ति इसको A से C तक उठाता है, और दूसर ब्यक्ति इस इंट को A से कहा तक F तक उठाता है, तो यहां पर हम कहेंगे, ब्य कि अधार के हम क्या करते हैं मापन की विदी से हम क्या करते हैं गणना करते हैं मतब किसी वस्तु पर यह देखिए बच्छो इसकी डेफनिशन है कि कारे को करते हैं कारे ब्राबर होता है अधिसराशी है तो दो सधीसराशी है और दो सधीसराशी का जो अधिसराशी होता है क्या होता है अर्थार हम इसको लिखते हैं यह हमने इससे पूरू पढ़ा है यहां पर देखिए यहां पर समझने वाली बात है कि जब कोई वस्तु है और यह वस्तु है यहां पर है अब इस वस्तु में जो है पिस्ता पर हुआ है आप जाते है व्स वस्तुम कि आरएल पर में जातो कारी ऐनकरी जालेगा हुआ है तो यहां पर जो पर जो खारी होता होटार है यह कारी हो जाएगा निस इस दिवल इस दोगाल ऐसार्चन मिलम और युहां पर जानते हैं किसी निंतम समय में किसी निश्चित समय में राधनिक और अन्तिम इसकती की बीच चलेगी जो दूरी होगी इसको बिस्थापन गेते हैं अर्था ये भी क्या है चले जो ब्ल आप जानते हैं और यहाँ पर जो है कारी हो जाएगा डबल ब्राबर एंटो डी अब आप देखें आपने देखा कि कही वार क्या होता है बच्चों कि जब हम किसी वस्था पर बल लगा रहे हैं और बल लगाने पर बल का जो बिस्थापन है और बल की जो दिशा अर्थार जब हम किसी वस्तु को बर के सारे वस्तु है और यह इसका विस्तापन हो गया यहां पे तो हम क्या करते हैं इसको पॉन के सारे अर्थार जब किसी वस्तु पर हम बल लगा रहे हैं तो बल और विस्तापन की दिशा क्या है विप्रीत हैं जब हम किसी वस्तु पर इतना बल लगाते हैं तो बल की दिशा और पिस्तापन में ज्या होता है तो डिफ्रेंस हो रहा है अलग अलग है और वह एक तुस्ते से थीटा कॉन पर व्योस्तित है तो यहां पर कादे निगा लेंगे तो कादे पराबर हो जाएगा और हम यह भी वेक्टरों का आपने व्योजन पढ़ा होगा तो यहां पर हम वेक्टरों का व्योजन में इसको इस एफ का जो परिणामी जो वेक्टर है इसको दो घटकों में व्योजित कर देते हैं ठीक है कि यह जो गटक हो जाएगा यह हो जाएगा लंबवाद घटक और ही थीक है यहzuge छह गटक हो गाज तो जो यह इस थीटक होगा यह खार हे हम बात करने हें कालए के उसकों एक बात करने की तो काली जो evam तो बच्चो यहां पर हमने इससे पूरु वाज़ा है तो बच्चो यहां पर हमने इससे पूरु वाले लेशन में हिए जब वेक्टरों के अनलेशस में हमने जो वेक्टर समय हमने पढ़ा था हमने पढ़ा था कि दो सदिस रासियों का दो सदिस रासियों का अधिस गुरन फर दो सदिस रासियों का अधिस गुरन फर होता है पहला सदिस रासियों का अधिस गुरन फर दो सदिस रासियों का अधिस गुरन फर होता है पहला सदिस रासियों का अधिस गुरन फर दो सदिस गुरन फर होता है उसको हम बोलते हैं A dot B तो A का जो परणामी वेक्टर होता है A वेक्टर का जो परणामी होता है वो A होता है B वेक्टर का जो परणामी होता है A B और इनके बीच मैंने आपको अभी बताए था A B cos theta यहीं हम इसकी बात करें अभी मैंने आपको बताए था, यहीं पर आपको बताए था, W बरावर F dot D, बरावर F D cos theta, क्योंकि विश्थापन जो है, विश्थापन भी जो है, 30 रासी है, बद भी क्या है, 30 रासी है, तो F dot D है, दो 30 रासी का जो अधिश गुलन करोता है, उसको हम कारी कहते हैं, ठीक है बच्चो, दूसरा है हमारे पास, दो 30 रासीयों का सद्धिश गुलन फर, दो 30 रासीयों का सद्धिश गुलन फर मिस, एक 30 रासी हमारे पास A है, ठीक है, दो 30 रासीयों का जो अधिश गुलन फर होता है, ने वह किस के बराबर होता है दो सदिस राशियों के दोनो बेक्टरों के परणामी के बराबर होता है किदि एक है, E B cos theta के होता है और जहां पर हम जो अद être घूसे कowan करते हैं और दोट से गुणन फल से ब्यक्त करते हैं ब्यक्त करते हैं तो अब यहाँ पर देखेंगे आप दो सदिस राशियों का जो सदिस ब्यक्त होता है वो होता है अब दो सदिस राशियों का सदिस ब्यक्त करते हैं यह होता है एवी साइं ठीटा ठीक है बचों यह हमने अभी जो है जो कारे पड़ा कि जब हम किसी वस्तों पर बन लगा रहें तो बन के दिसामें विस्थावित हो रहा अर्थार जब बल अधिक्तम होगा तो बल के द्वारा जो बल का दिसा और विस्थावित की दिसा है वह एक दिसा मेना होकर के ठीटा कॉन बना रहे हूं ठीक है जब मैंने कहा जब कोई वस्तों पर हम क्या लगा रहे हैं तो बल की जो दिसा है एफ और विस्थापन की जो दिशा ने दी वो क्या है वो थीटा कोण बना रहे हैं यहां पर जो है इसका जो 36 घटक हो जाएगा इसका जो बन चूंकि हमने यह जो है वेक्टर का व्यूजन हमने पड़ा है तो यह जो परणामी वेक्टर एफ है एफ का जो लंबद घटक हो ज सब्सक्राइब दमान नहों और एक दूसरे से थीटा कोण पर हो तो काड़े क्या हो जाएगा यहां पर हमारे पास जो काड़े हो जाएगा जो काल रहे हो जाएगा डबलु बराबर एफ डॉल्ट डी यह हम इसको दूससादिस राशियों का अजिट गूलन एफ डी कोस थी देखे बच्चो, सदिस रासियों के अदिस बरनगा, अदिस गुरन के गुर्ण, दो सदिस साचों का तो अदिस गुर्ण होता है, उनकी गुर्ण क्या होता है? यदी दोनों, बेक्टर क्या होता है एक दूस्ते के सावंतर होता है उनकी सावंतर होता है, पहना गोड़ दो सब चासियां, एक दूस्ते के सामंतर होते हैं, तो क्या होता है, तो सावंदर होगे तो aja와 zero degree थीटा बरावट सोजी जीरो डिगरे तो a dot b a dot b बरावर a dot b बरावर a b cos थीटा और थीटा क्या हो जाएगा यह जीरो रगते हैं a b cos 0 डिगरे बरावर cos 0 का मान क्या होता है 1 होता है यह जाएगा clear है जब on the जो है वेक्टर जो हैं दो सदीस दासियां और जो अजिस गुरन फ़र होता है यदि वे एक दूसरे के सामंतर होते हैं वेक्टर A वेक्टर B वेक्टर B यह है दोनों की दिशा क्या है समान है ठीक है तो यहां पर जो है थीटा क्या हो जाएगा 0 अगला यदि एक दूसरे के लंबवत है वाना A वेक्टर यह है ठीक है और B वेक्टर हमारा क्या है लंबवत है एक दूसरे की क्या है लंबवत है ठीक है यहां पर जो है कुष्टी कर्डिशन यदि A वेक्टर B वेक्टर जो है लंब है A पर यदि B वेक्टर क्या है लंब है इसको लंब से देनोट करता है देख रहे हैं तो B वेक्टर यदि A पर लंब है तो थीटा ब्लावर क्या हो जाएगा 0 दो सदिस राशियों का जो दो सदिस राशियों का जो अधिस बलन हता है जो जाएगा A B कौस थीटा और A B कौस 90 लेए मैंने आप को बताया ंती है यह क्या करते है क्या क्रम बिन्मी कि नियम का पानन करता है किकरК essay हमारे पास ho Cody स्भीत दो सदिस रास्यों का जो अधिस गुरण पर होता है, बच्चो, हमने यहां पर देखा है, यदि दो सदिस है, ए सदिस है, और ये बी सदिस है, ए एक दूसरे से थीटा एंगे उबर, ठीके, तो हम कह रहे हैं, कि बी का एक इसाप एक जो है, यहां पर हम क्या करेंगे, बच्चो, यहां पर यो है यह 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 बी सदिस है, यह यह बी का बी यह बी परणामी सदिस है, तो इसको ब्रैक्टरों के व्यूजर में हम दो गटगों में ब्यूजित कर देते हैं, यह हो जाएगा आपका B sinθ और यह जाएगा B, इसको हम लेखिंगे B cosθ, इसको जो 26 घटक होगा इस तरीकी से बच्चों, हमने यह व्यूजित कर दिया, दो घटकों में व्यूजित कर दिया, तो हमारा जो है देखिए, A.B. बलावर क्या हो जाएगा? A का परणामी क्या हो जाएगा? A, B का परणामी जो है, B cosθ, और हम इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं, A.B. cosθ, A.B. बलावर, A.B. cosθ, हमने इस तरीके से भी इसको जिया कर दिया, व्यूजित कर दिया, ठीक है? तो बोलने जाएगा हमारा जो है, यह हो जाएगा, यह हम किस आइड, बलावर, A.B. cos −θ, उस्सितर के सांब वियूजित करेंगे, आप देख रहे भी डोट ए बराबर एभी एभी कॉस ठीटा बी ये लिखा या ये दोने भी जूखें कि बात है तो बच्चों हम देख है ये दोने भी जिगा है बराबर है अडोट वी बराबर वी डोट ए अर्था यहाँ करता है शों में तरिम नियम का पाओं करता है कि कर अगला है विट्रद की नियम का पाओं करता है जो दो सदिस्तास्य हूं पादिश कर अधिश अधिस गुलनफल जो अधिस गुलनफल होता है मतलब ए डॉट बी इजी पर्ट हो जाता है वो किसका नियम पालन करता है वो पालन करता है अधिस गुलनफल बीतरण नियम का बीतरण नियम पालन करता है इस तरीके से a dot b dhcount c यह हमारे पास है तीज सरीज जगी हमारे पास हैं। यह उल्जाएगा a dot b plus a dot c ठीक है माचोग इस तरीके से भी समय in a dot c तो यह भी हमारा इस वित्रण के नियम का क्या करता है? फाम्न करता है ठीक है अगला जो है इधी यदि एक सदिस दूसरे सदिस से क्या करता है यदि एक सदिस का दूसरे सदिस से कर देंगे बुड़ा कर देंगे यदि एक सदिस एक उसी सदिस एक सदिस कर देंगे A dot A dot A मुराबर A A और स्थिता सबोज ए गी यह है और दूसरा A भी यह है देखें, दोनों की जिशा क्या है? सैम है, दोनों बराबर है बोने लोगपर है दोनों सद्धिश क्या है? बराबर है, A बराबर A के पोस्थिता जोड़ जएगा 0 अब हम अगला जो टॉपिक वड़ते हैं कारे का मापल कारे का मापन होता है कारे का मापन के लिए मैंने मिजर्मेंट अब वर्क कारे का मापन मतलब किसी वस्तु पर बल लगा कर उसको बल की दिशा में कारे कहलाता है किसी वस्तु पर बल लगाकर वीष्धाफित करना कौ़ यदि बचो मैंने कहा आपको कि मानने कोई वस्तु है इस पर हमने बल लगाया और वस्तु होगी पिस्तापित है बल की बल इतना ज्यादा है कि जो इनके पीज डी है विस्तापन हो गया ठीक है यहां से यहां अब बल यही ज्यादा हो तो बल की दिशा F और वस्तापन की दिशा यही बल ज्यादा है तो गती और वस्तापन की दिशा बल और वस्तापन की दिशा किया है इन है और एक दूसरे से थीटापन यही बना रहे हैं यहां पर मैंने बताया था बच्चो आपको.. कही बार बता दिया है.. कि यहां पर बल की दिसा है.. बल की दिशाह रही है.. .... यहां पर बल को जो परड़्णामी को हम दो घटक अनुटी भ्यू जीत करते है.. नम्बर ए घटक हमारा यह हो जाएगा नम्बर ए घटक हो जाएगा F का और दूसरा जो है छहती है यह हो गया तो हम जो है इस तरी की से दिश्को पीछे कर लेते हैं और यह हमारा जो है घटक तो यह F का जो 36 घटक जाएगा F F cos theta और यह लंबर बटक हो गया F sin theta ठीक है तो कारी जो हो जाएगा W बराबर F into D हम लेखते है F को हमके नहीं क्या लेख लिए F cos theta into D यह हो जाएगा F d cos theta लेखते हैं अटा हम इसको बच्चे इसको मैंने आपको बताया कि दो सदिश्टासरों का अधिश्ट ग्रण फट उसका जो उधारन है 2 सदिश्टासरों F into D बाले भी सदिश्टासी है कारी भी सदिश्टासी है F d cos theta यही क्या है हमारा कारी है किसी वस्तो पर बल लगाकर उसको बल के दिशा में दिश्टापित कर रहे हैं किसी कौण के सारे वहां पर जो सूतर होगा बल भी कारी भी जो गढ़ना करेंगे वह हम इस सूतर कर रहे हैं अब चोड एक सी पिसमें कारी जब जब बल और विष्थापन की दिशा मतरब जब हम जब हम बल लगा रहे हैं बल जब काईचे नशनें है जब बल अधा विष्थापन की दिशा समान है तो यहां पर देखेंगे बच्चो यह हो जाएगा डबलू बराब एक दी कॉस जीरो डिगरी यह हो जाएगा तो यहां पर देखेंगे कारिक अधिकतम काम होगा जब 1 और विस्थापन के दिशा समाल हो जिदर हम बल लगा रहें यहीं विस्थापन उदर ही हो रहा है तो कारिक क्या होगा अधिकतम होगा ठीक है अमरे दूसरा दूसरा जो है यहीदि यहीं बल और विस्थापन के बीच एक दूसरे के लमग उता हो अठ चाट यह विस्थापन हो गया और यहाँ पर जो है एक दूसरे के एफ हो गया यह यह दी और यह एफ तो kabul बल तथा पन एक दूसरे के लमग होड़ है अब देख रहे होंगे बद और विश्थापत एक दूस्टे के लंब वथ है तो कारिये दो सदिस राशियों को अधिस ब्रण परोगता है अधिक दिस्टापत पर जाएक दूस्टापत दिसा एक दूस्ट्रे के लंबध है तो कारी क्या होगा शून्य होता है तो कारी शुनी होता है पठार कि जब हम क्या करने हैं बच्चो कुल्ली देखा होगा आपने प्लेट फॉर्म में जो कुल्ली देखा होगा जब वो ट्रंक को सर में उठा करके इदर उदर रिजा रहा है तो वहां पर कारी क्या होगा सुनी होगा जब कोई व्यक्ति सर में भार उठा कर भी खड़ा है इदर उदर चला तो उसकी द्वाला जो किया गया कारी होगा वह क्या कहलाता है शुनी कहलाता है तो ये इसकी उधान होगते है ठीक है ये बल तथा विष्थापन की दिशा क्या हो ये बल तथा विष्थापन की दिशा विप्रीद हो तो ठीटा पराबर क्या हो जाएगा कारी इदर हो रहा है बल इदर नग रहा है और विष्थापन इदर को हो ठीक है तो इस तरीके से जो है विष्थापन थीटा क्या हो एक सो असी दिगरी हो तो कारी हो जाएगा कारी क्या हो जाएगा यहां पर देखेंगे बच्चो आप यह कारी क्या हो जाएगा रहना पर हो जाएगा एक दूसरे के विष्थ हो तो कारी क्या हो जाएगा रात पर होगा अर्थाप आपने घरसर बला फ्रिक्शन पड़ा और फ्रिक्शन में आपने कहा कि जब एक वस्तु की सदोह दूसरे वस्तु की सदोह पर क्या होती है गती करती है तो उसके गती के विष्थ एक बनकाम कर तो गति का बिरोध करना ही क्या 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 होता है तो गति का बिरोध करना ही क्या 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 होता है तो पच्छो ये तिस्ती कंडिशन है और चौती कंडिशन यहां पर आती है कि ये दी पच्छो कि कारी हमारे पास क्या हो रहा हूं यही कारे क्या हो रहा हो सुन्य हो रहा हो अगला जो है चौछा पारिट हमारे पास था यही विस्थापन यही विस्थापन सुन्य हो यही विस्थापन क्या हो सुन्य हो तब भी कारी सुन्य हो रहा हो एफ दी कॉस थीटा, यह जी बिस्थापन क्या हो सुन्ये हो, डी बराबर क्या है जीरो, एफ इंटु जीरो कॉस थीटा, यह हो जाएगा जीरो, अर्थात बचों मैंने पहली के लिया, जो सामाने तो हमने कहा, जो कारी है, मतलब सारे जिक और मांसिक जो परिश्रम है, वह का मार रहे हैं, और हमने इतना बल लगाया, कि हम ठक गए, लेकिन दीवार में कोई बिस्थापन नहीं हुआ, तो वहां पर कारी होता है, अभी कारी होता है, सुन्य होता है, लेकिन ब्यभारिक पर आप देखें कि हम बहेंगे, हमने बहुत जाला कारी किया, यह हम किसी बोज क बूता है, तो सर में उठा करके ले जा रहे हैं, तो बोलने का मतलब है, कि कारी का मापल है, कारी का मापल मैने आपको पताया, कि उसके लिए कंडिशन के आधार कारी क्या करते हैं, करते हैं और कारी जो है यह लेसन जो है बच्चों इंपोर्टेंट है मुझे पूर विश्वा से कि आपकी समझ में यह टॉपिक आया हुगा धन्यवाद